अल्प प्रवास पर उमरिया पहुंचे मधिप्रदेश नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविन सिंग ने भाजपा और जोतेरादित सिंधिया पर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने सिंधिया को दीमक की संग्या प्रदान करते हुए कहा कि वह दीमक की तरह कॉंग्रेस में काम करते थे जिससे लगतार पार्टी कमजोर हो रही थी। अब चले गए हैं तो कॉंग्रेस आजाद हो गई है। प्रदेश में ब्रष्टाचार का बोलवाला है। प्रदेश की जनता कर्ज में डूपती जा रही है। मदिप्रदेश विधान सभा के नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविन सिंग शुकरवार सुबा उमरिया पहुंसे। जहां उन्होंने प्रदेश सरकार पर जमकर हमला बोला और कहा कि भाजपा के कार्याले में ब्रष्टाचार का बोलवाला है। भाजपा सरकार के आने से पूरे प्रदेश में ब्रश्टाचार चरम सीमा में है वहीं नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविन सिंग ने विजन 2023 को लेकर बयान जारी करते हुए कहा कि सिंधिया के कॉंग्रेस में रहने से पार्टी कमजोर हो रही थी वहीं सिंधिया दीमक की तरह पार्टी को नुक्स द्धन, दौलत और पूरी परंपरा हिजाई ने इसकी महराजय की तरह बिहार करता था। सिंधिया जाने से कांग्रेस आजाद हो गई गवालियर चंबल संभाग में और उनकी हैसियत क्या थी वो जनताना उनको बता दी इसंधिया के जिसका जो पीय रहता था दायक प्रति विहार गए। सत्तावन बर से जब तक सिंधिया थे तब तक गवालियर नगर निगम में हमारा कभी महापौर नहीं बना। जब से नगर निगम नभीन बनी है मुरेना उस समय से मुरेना में महापौर कांग्रेस कर नहीं बना। और सिंधिया जाने से के जाने से कार करता को जनाधार वाले हैं उनकी हिम्मत उनकी मेहनत खून पसीने से गवालियर चंबल संभाग में नगरी प्रसासन और पिछले उप्चरांग में भी भारी सफलता कांग्रेस पार्टी को मिली है। सिंधिया जी जो थे वो कांग्रेस में जिस परकार दीमक हो दी ने दीमक घर में घुन लगाते हैं वो कांग्रेस पार्टी में घुन थी कांग्रेस पार्टी को ही समाप्त करने में खाने का काम कर रही है। लन्सीटी क्रूब चूस थे बेस्ट वी थे बेस्ट फूर्मिशन्स काल 744 0 777 1 रबिन्टनाथ तगोर अनिवर्सटी फिर पिनियर्स इंस्किल देवल्पमेंट विट फोकुस उन क्रेटिं इंस्किल रेदी प्रफेशनल जोन इंडिया प्रेमियर्स किल बेस्ट उनिवर्सटी रबिन्टनाथ तगोर अनिवर्सटी आप देख रहे हैं तखल निवर्स